हलो फ्रेंड्स वेलकम टू आर चैनल मल्टी रोज लाइव दोस्तों आज हम आपको बताएंगे पपाया सीट्स यानि के पपीते के बीजों से होने वाले फायदों के बारे में उससे पहले आपसी निवेदन हैं अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि किया है तो उसे अभी सब्सक्राइब करें जो कि पूर्णेते फ्री है ताकि एसी महात्वपूर्ण जानकारिया आप तक समय पर पहुंच सके दोस्तों पपीते से होने वाले फायदों के बारे में लगबग सभी जानते हैं पर कम ही लोगों को पता होगा कि पपीते के पपीते के बीज को खाने के लिए अब चाहें तो इनको सुखा कर पीस कर उनका सेवन कर सकते हैं या फिर पपीते के बीजों का सबसे सही तरीका है आपको पपीते के बीजों को पीस लेना है इसके बाद उसे पसिंदीदा जूस के साथ मिक्स करके लिया जा सकता है पपीते की तुचा में किसी भी तरह की जलन की समस्या हो तो आप पपीते के बीज खा सकते हैं इससे आपको जलन में कमी महसूस होगी पपीते के बीजों में ऐसे ओशिधी तत्व पाई जाते हैं जो कैंसर जैसे खतरनाक रोग में व्यक्ति के शरीर में कैंसर विरोधी शम्ता पैदा करता है इसलिए यदि किसी को कैंसर जैसी बीमारी है तो उसे इन पपीटे के बीजों का सेवन जरूर करना चाहिए क्योंकि इसके बीज में मौझू तत्तु आपके शरीर के रोगों से मुक्त करने में आपकी साहिता करते हैं अगर आपको दाद की समस्या है तो हम आपको बताते हैं बेहदी सिंपल तरीका जिससे आप अपने दाद की समस्या से अराम पा सकते हैं उसके लिए आपको क्या करना है कि पपीते के बीजों का पेस्ट बना ले और फिर उसे अपने दाद पर लगाएं ये दाद के लिए बेहधी असरदार होता है पाचन तंत्र की मजबूती के लिए पपीते के बीज राम बान इलाज है इसके सेवन से पाचन ठीक से होता है और पाचन संबंदिस सारी समस्याइं भी खत्म हो जाती है साथियों कितना ही भेंकर पेट दर्द हो या फिर दस्त पपीते के बीजों का रस पीने से इन समस्या में जल्दी ही अराम मिलता है अगर आप प्रति दिन पपीते के बीजों का सेवन करते हैं तो आपको वाइरल बुखार होने की आशंका कम हो जाती है ये बीज एंटि वाइरल एजेंट की तरह काम करते हैं साथ ही ये संक्रामक बीमारियों में भी एक कारगर उपाए है दोस्तों पपीते के बीज का सेवन करने से लीवर भी मजबूत रहता है और लीवर से समधित समस्याओं में ये एक कारगर उपाए है दोस्तों आजकल कैलिस्ट्रोल और हाई बीपी बहुत ही आम बात हो गई है और आप नियमित पपीते के बीज का सेवन करेंगे तो आप कैलिस्ट्रोल और हाई बीपी जैसी बिमारियों से या परिशानियों से आपको बहुत ही जल्द आराम मिलेगा तो दोस्तों ये हमने आपको बताए पपाया सीड्स यानि के पपीते के बीजों से होने वाले स्वास्ते वर्दक फाइदों के बारे में उमीद करते हैं हमारे दुआरा दी के ही जानकारी आपके लिए लाबदायक होगी ऐसी ही जानकारियां हम आपके लिए आगे भी लाते रहेंगे आपसे निवेदन है आप हमारे मल्टी रोज लाइफ चैनल को अभी सबस्क्राइब करें हमारी वीडियो को लाइक करें और जादा से जादा और साथियों तक शेयर करें ताकि ऐसी महत्यपून जानकारियां आपके दुवारा और साथियों तक भी पहुंचती रहें बाई टेक केर बी हैपी धन्यवाद